साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। और हमारी आज की साखी का शीर्षक है संत की वाणी। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, पुरानी बात है, किसी नगर में एक बूढ़ा चोर रहता था। उसका सोलह वर्षीय एक बेटा भी था। तो चोर जब ज़्यादा बूढ़ा हो गया तो वो अपने बेटे को चोरी करना सिखाने लगा। कुछ ही दिनों में वो लड़का भी चोरी करने में माहिर हो गया। तो दोनों बाप बेटा आराम से अपना जीवन बिताने लगे। एक दिन चोर ने अपने बेटे से कहा कि बेटा, साधु संतों की बातें कभी नहीं सुननी चाहिए। अगर कहीं कोई साधु महात्मा उपदेश देता हो तो तुम अपने कानों में उंगली डालकर वहां से भाग जाना, ऐसा ही करना। तो चोर का बेटा बोला, हाँ पिताजी, मैं आपकी बात समझ गया। अब एक दिन उस लड़के ने सोचा कि क्यों ना आज राजा के घर पर चोरी की जाए। ऐसा सोचकर वो उधर ही चल पड़ा। तो थोड़ी दूर जाने के बाद लड़के ने देखा कि रास्ते में कुछ लोग एकत्रित होकर खड़े हैं। तो उसने एक आते हुए व्यक्ति से पूछा कि इस जगह पर इतने लोग क्यों इकट्ठे हुए हैं। उस व्यक्ति ने जवाब दिया कि वहां पर एक साधु महात्मा उपदेश दे रहे हैं। ये सुनकर चोर के बेटे का माथा ठनका और उसने मन में विचार किया कि मैं इनका उपदेश नहीं सुनूंगा। ऐसा सोचकर वो लड़का अपने कानों में उंगली डालकर वहां से भाग गया। तो जैसे ही वो भीड़ के नजदीक पहुंचा, एक पत्थर से उसकी ठोकर लगी और वो लड़का गिर गया। उस समय साधु महात्मा जी कह रहे थे कि कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए, जिसका नमक खाएं उसका तो कभी बुरा नहीं सोचना चाहिए। ऐसा करने वाले को भगवान सदा सुखी बनाए रखते हैं। ये दो बातें उस लड़के के कानों में पड़ गई। वो झटपट उठा और अपने कान बंद करके वो राजा के महल की ओर चल दिया। वहां पर पहुंचकर जैसे ही चोर ने अंदर जाना चाहा तो उसको वहां पर बैठे हुए पहरेदार ने टोका कि अरे तुम कहाँ जा रहे हो और तुम हो कौन। तब उस लड़के को महात्मा का उपदेश याद आ गया कि झूठ नहीं बोलना चाहिए। तो चोर ने सोचा कि चलो आज सच बोलकर देख लेता हूँ क्या होगा। तो उस लड़के ने जवाब दिया कि मैं चोर हूँ, मैं चोरी करने जा रहा हूँ। तो ये सुनकर वो पहरेदार बोला, अच्छा जाओ। उसको लगा कि कोई राजमहल का नौकर होगा, मजाक कर रहा है। अब वो चोर सच बोलकर राजमहल में प्रवेश कर गया। वो एक कमरे में घुसा, वहां ढेर सारा पैसा और जेवर देखकर उसका मन खुशी से भर गया। एक थैले में उसने सारा धन भरा और वो दूसरे कमरे में घुसा। वहां रसोई घर था, अनेक प्रकार के भोजन वहां रखे थे। तो वो खाना खाने लगा। खाना खाने के बाद वो थैला उठाकर चलने लगा कि तभी उसे साधु महात्मा का उपदेश याद आया कि जिसका नमक खाओ उसका बुरा कभी मत सोचना। तो उसने अपने मन में कहा कि मैंने जो खाना खाया उसमें नमक भी था, इसीलिए इसका बुरा मुझे नहीं सोचना चाहिए। तो इतना सोचकर वो थैला वहीं पर रखकर वो लड़का वापस चल पड़ा।
तो पहरेदार ने फिर पूछा, क्या हुआ, चोरी नहीं की? चोर बोला, देखिए, जिनका नमक खाया है उनका बुरा नहीं सोचना चाहिए। मैंने राजा का नमक खाया है, इसलिए चोरी का माल मैं नहीं लाया, वहीं रसोई घर में छोड़ आया हूँ। इतना कहकर वो लड़का वहां से चल पड़ा। उधर राजा के रसोइये ने शोर मचाया कि पकड़ो पकड़ो, चोर भागा जा रहा है। तो पहरेदारों ने उस चोर को पकड़कर राजा के दरबार में उपस्थित कर दिया। राजा के पूछने पर चोर ने बताया कि एक महात्मा के द्वारा दिए गए उपदेश के अनुसार मैंने पहरेदार के पूछने पर अपने आप को चोर बताया, क्योंकि मैं चोरी करने आया था। आपका मैंने धन चुराया, लेकिन आपका भोजन भी खाया, भोजन में नमक था और इसीलिए आपके प्रति मैंने बुरा व्यवहार नहीं किया और धन छोड़कर मैं भागा। अब उस चोर के जवाब पर राजा बहुत खुश हुआ। राजा ने तो उसे अपने दरबार में नौकरी दे दी। वो दो चार दिन घर नहीं गया तो उसके पिता को चिंता हुई कि मेरा बेटा पकड़ा गया होगा। लेकिन चार दिनों के बाद लड़का आया तो बाप अचंभित रह गया अपने बेटे को अच्छे वस्त्रों में देखकर। तो लड़का बोला, पिताजी आप तो कहते थे कि साधु महात्मा का उपदेश मत सुनना, उनकी बात मत सुनना, लेकिन मैंने तो एक साधु महात्मा की बात सुनी और उसी के मुताबिक मैंने काम किया। तो देखिए सच्चाई का फल, मुझे राजमहल में अच्छी नौकरी मिल गई है। ये सुनकर उसका पिता अपने जीवन के किए हुए चोरी के कर्म पर बहुत लज्जित हुआ और वो जब तक जीवित रहा तब तक वो चोर पश्चाताप करता रहा। साध संगत जी, एक संत हजारों असंतों को संत बना सकते हैं, लेकिन हजारों संसारी मिलकर भी एक संत नहीं बना सकते, क्योंकि संत बनना कोई मजाक की बात नहीं होती। एक संत कईयों के डूबते हुए बेड़े तार कर सकते हैं, कईयों के पापमय मन को पुण्यवान बना सकते हैं, कई अभागों का भाग्य बना सकते हैं, कई नास्तिकों को आस्तिक बना सकते हैं, कई अभगतों को भगत बना सकते हैं, दुखी लोगों को शांत बना सकते हैं और शांत में शांतानंद प्रकट कराकर उसे मुक्त महात्मा बना सकते हैं। संतों की वाणी से लोगों को शांति मिलती है, संतों के दर्शन से समाज का पुण्य बढ़ता है। अब वो दिखते तो इंसान ही हैं, लेकिन वो रब से मिलाने वाले महापुरुष होते हैं। ब्रह्मवेता संत का आदर मानवता का आदर है, ज्ञान का आदर है। ऐसे ब्रह्म ज्ञानी संत धरती पर कभी कभार ही आते हैं। संत के दर्शन सत्संग से धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष चारों फल फलित होने लगते हैं। उन्हीं संत से अगर हमको दीक्षा मिली हो तो वो हमारे सदगुरु बन गए, तब तो उनके द्वारा हमको वह फल मिलता है जिसका अंत नहीं होता। एक बार की बात है कि राजा सुषेण कहीं जा रहे थे। राजा के साथ उनका इकलौता बेटा, उनकी रानी और गुरु महाराज थे। यात्रा करते करते एकाएक आंधी तूफान आ गया। नाव खतरे में थी, सबके प्राण संकट में थे। सुषेण के कंठ में प्राण आ गए तो वो जोर जोर से चिल्लाने लगे, अरे बचाओ, बाबा जी को बचाओ, और कुछ भी ना करो, केवल इन बाबा जी को बचाओ।
बस राजा ने तो इस बात की रट लगा दी। एक बार भी नहीं बोला राजा ने कि मुझे बचाओ, राजकुमार को बचाओ या मेरी रानी को बचाओ। बड़ी मुश्किल से दैव योग से वो नाव किनारे लगी। सबके जी में जी आया, सबकी जान में जान लौट आई। मल्लाहों का जो आगेवान था उसने पूछा, राजा साहब आपने तो एक बार भी नहीं कहा कि मुझे बचाओ या मेरी रानी को बचाओ या मेरे बच्चे को बचाओ। आप तो बस एक ही बात बोलते रहे कि बाबा जी को बचाओ, इन बाबा जी को बचाओ, तो ऐसा क्यों? राजा बोले कि मेरे जैसे तो दूसरे राजा मिल जाएंगे, मैं मर जाऊंगा तो गद्दी पर दूसरा राजा आ जाएगा, रानी और उत्तराधिकारी भी दूसरे हो जाएंगे, लेकिन हजारों के दिल की गद्दी पर दिलबर को बिठाने वाले ये ब्रह्मज्ञानी संत बड़ी मुश्किल से मिलते हैं। इसलिए अगर ये बच गए तो सब बच गया। पुण्य पाप सुख दुख दे नष्ट हो जाते हैं, परंतु संत के सतगुरु के दर्शन सत्संग का फल अनंत से मिलाकर मुक्तात्मा बना देता है। इसीलिए संतों का हमें दिल से आदर करना चाहिए। संतों की वाणी में बहुत ताकत होती है और संतों का आशीर्वाद भी कभी खाली नहीं जाता। साथ संगत जी, अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। आप सभी से फिर मुलाकात ज़रूर होगी नई साखी के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, सेवा सिमरन सत्संग कीजिए, सतगुरु माता जी के चरणों से जुड़े रहिए। प्रेम से बोलिए Dhan nirankar ji.